बच्चों की पढ़ाई के लिए केंद्र सरकार ने एक नई योजना की शुरुआत की है, जिसके तहत कक्षा एक से बारह तक के छात्रों की पढ़ाई के नुकसान की भरपाई की जा सकेगी। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय सभी कक्षाओं के लिए एक एक टीवी चैनल शुरू करने जा रहा है। ये सभी डेडीकेटेड चैनल होंगे और स्कूलों के समय के अनुसार ही चैनल में कक्षाओं से संबंधित पाठ्यक्रम की पढ़ाई की जा सकेगी। कोरोना के इस संकट के समय सभी चीज़ों की तरह बच्चों की शिक्षा भी बेहद प्रभावित हुई है और इसी वजह से कुछ परीक्षाओं को भी स्थगित किया गया है। ऐसे में सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा पीएम ई-विद्या के नाम से चैनल का प्रसारण किया जाएगा। ये सभी चैनल सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के मौजूद स्वयंप्रभा के 32 चैनलों में से होगा। इनमें से कई चैनल अन्य शिक्षा संस्थानों को आवंटित किया गया है। इन चैनलों में सभी विषयों की पढ़ाई प्रतिदिन होगी, जिसके लिए टाइम टेबल शीघ्र ही जारी किया जाएगा। कोरोना संकट के दौरान इंटरनेट के माध्यम से शिक्षा उपलब्ध कराने का प्रयास विभिन्न ऑनलाइन शिक्षा के ऐप का इस्तेमाल करके किया जा रहा था, लेकिन दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्रों के बच्चों के लिए इंटरनेट जैसी सुविधा का विकास नहीं हो पाया है। इसे देखते हुए सरकार ने चैनल के माध्यम से शिक्षा उपलब्ध करवाने का फैसला किया है, जो निश्चित ही सराहनीय है। Bureau report, DNX news, Raipur.